Good morning everyone, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का Rekha ki duniya में। और मैं बना रही हूँ अपने लिए आज सुबह का नाश्ता कुछ डिफरेंट वाला। तो मैं बना रही हूँ यहाँ हर्बल लाइफ का न्यूट्रिशन है मेरे पास, जिसमें है एक मिल्क शेक और दूसरा है प्रोटीन, जो मैं अक्सर लेती हूँ। मैंने वेट लूज़ के दौरान भी लिया था। और जितने भी मेरे डब्बे आप किचन में देख रहे हैं ना वाइट कलर के, वो सारे न्यूट्रिशन के ही डब्बे हैं। और कुछ व्यूवर्स पूछ भी रहे थे कि आपने ये पिया था, तो हाँ मैंने ये लास्ट ईयर पिया था और अभी हाल ही में मैं ले रही हूँ इसको, लगभग दो चार दिन से ही ले रही हूँ। तो आज मैं नाश्ते में ले रही हूँ। तो वैसे तो मैं नाइट की डिनर में लेती हूँ इसको और दोपहर में खाना खाती हूँ, तो एक टाइम ले लेती हूँ। और जिस टाइम मैं इसको लेती हूँ उस टाइम मैं नाश्ता स्किप कर देती हूँ। ये बहुत ही हेल्दी चीज़ है, खासकर जो लेडीज़ें होती हैं ना, जिनको सीज़र वाली डिलीवरी हुई होती है बच्चों की, तो उनके लिए तो बहुत ही ज़रूरी है और अच्छा भी है। वैसे तो ये सबके लिए ज़रूरी है, अगर आप वेट लूज़ करना चाहते हैं, वेट बढ़ाना चाहते हैं, तो ये सभी चीज़ों में काम करता है। मैं इसको काफ़ी यूज़ कर चुकी हूँ, इसीलिए ये मेरे लिए भरोसेमंद हो गया है। अगर ये किसी को चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं आप सबको इस इससे अधिक इसकी जानकारी दे दूँगी। फ़िलहाल जी मैं बना रही हूँ आज के खाने में आ, कमल ककड़ी, और हमारे यहाँ पे इसको कमल गट्टा और भसींडे के नाम से भी बोला जाता है। आप इसे किस नाम से बुलाते हैं मुझे ज़रूर बताना। तो ये जो कमल ककड़ी है ना, इसको बनाने के लिए मैंने आलू, टमाटर और प्याज को छील लिया है। साथ में अब कमल ककड़ी को छीलूँगी। तो चाकू की मदद से जो ऊपर ऊपर की लेयर है बस वही हटा रही हूँ। और ये जो कमल ककड़ी है ना, दोनों तरफ से बंद होनी चाहिए, तभी ये अच्छी होती है। और ये ज़्यादातर ताज़ा ताज़ा ही यूज़ करने की होती है, ज़्यादा पुरानी आप लोगे ना तो ये आ, मतलब उतनी अच्छी नहीं लगती है खाने में, इसका टेस्ट भी उतना अच्छा नहीं आता है। तो ज़्यादातर इसको ताज़ा ही बनाया जाता है, क्योंकि ये पानी में रहती है सब्ज़ी। और ये कमल की जो जड़ें होती हैं ना, बस वही होता है ये। और इसको हम कमल गट्टा, कमल ककड़ी और भी बहुत सारे नामों से इसको जानते हैं अलग अलग देशों में। तो फ़िलहाल मैं इसमें डालूंगी अदरक का एक टुकड़ा और डाल दिए ग्रीन चिली और डाल दूँगी इसमें दो तीन प्याज़ें। तो मसाले वाली बनाऊंगी, साथ में आलू भी डालूंगी और डालूंगी मैं इसमें आल उड़द की धोवा दाल। तो ये रेसिपी मैं पहली बार अपने चैनल पे बनाने जा रही हूँ। गुड़ों की बात करूँ तो इसके अनगिनत गुण हैं और बहुत आप यूट्यूब पे इसे सर्च करके देख सकते हो, गूगल वगैरह पे इसके बहुत सारे गुण आपको देखने को मिल जाएंगे। तो मैंने यहाँ कुकर में ऑयल डाल दिया है, उसमें हींग ज़ीरा डाल के ये कुटा हुआ लहसुन डाल रही हूँ मैं। तो इसको अलग अलग तरीके से बनाया जाता है, कुछ लोग उबाल के भी बनाते हैं और कुछ लोग इसे कच्चा कुकर में इस तरह से बनाते हैं जिस तरह से मैं बना रही हूँ। और ये सब्ज़ी मेरी प्रेगनेंसी की सबसे बेस्ट सब्ज़ी है मैं कहूँ तो। जब ध्रुव था, मैं प्रेग्नेंट थी, तो मुझे बहुत बहुत ही स्वादिष्ट लगती थी ये सब्ज़ी। जब भी घर में बनती थी तो मैं रोटी चावल कम खाती थी, इस तरह की ये जो सब्ज़ी है ना, ये मैं बहुत खाती थी।
तो फ़िलहाल इसको नॉर्मल जो आ, मसाला हो रहता है ना वही मैंने भून लिया है और इसमें डाल दिया मैंने एक चॉप करके टमाटर। आप पीस के भी डाल सकते हो। टमाटर ना चॉप करके डालते हैं तो अच्छा स्वाद आता है। उसके बाद जो कमल ककड़ी है और आलू है और जो दाल है उसको मैंने कई बार धोया है क्योंकि अंदर से ये खुले होते हैं देखिए भिंडी की तरह। तो इसीलिए इनको बहुत कई बार पानी में धुलना पड़ता है और ये फिर पानी में रहते हैं तो ज़ाहिर सी बात है इनको अच्छे से क्लीन करना ज़रूरी रहता है। और यहाँ पे जो मसाला है टमाटर और मसाला वो सारा भुन गया है तो इसमें अभी मैं डालने वाली हूँ बेसिक मसाले सारे। और मसालों में मैंने रेड चिली और थोड़ा सा धनिया पाउडर और गरम मसाला, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च है और है थोड़ा सा आमचूर, बस यही सारी चीज़ें डाली हैं। आप चाहो तो इससे अधिक भी मसाले इसमें डाल सकते हो, बाकी जितने कम मसाले रहेंगे उतना ही टेस्टी लगती है ये खाने में। दाल को मैंने एक घंटा भिगो के रख दिया था इससे पहले ही, क्योंकि दाल को गलने में थोड़ा सा टाइम लगता है और कमल ककड़ी जल्दी गल जाती है। तो ना मैं अभी थोड़ी देर के लिए भुनने दूंगी इसी तरह से, ताकि मसाला अच्छे से इसमें बैठ जाए और मिक्स हो जाए। और थोड़ी देर के लिए इसको मैं अभी छोड़ दूंगी इसी तरह से। तब तक मैं आ गई थी ध्रुव के पास, क्योंकि ध्रुव अभी सोए हुए थे और अभी जस्ट उठे हैं और देखिए कैमरा देखते के साथ ही इनका नाटक शुरू हो जाता है। तो हस्बैंड भी काफ़ी लेट उठे हैं और आज ये भी बहुत लेट उठे हैं। मेरा तो लगभग खाना पीना सब बन ही चुका था। और कुछ मेरे सब्सक्राइबर पूछ रहे थे कि ध्रुव स्कूल क्यों नहीं जाता है, तो ध्रुव अभी थ्री इयर्स का कंप्लीट नहीं हुआ है और हमारे यहाँ पे तीन से चार साल तक के बच्चे लेते हैं स्कूल में, कोई भी एडमिशन नहीं लेगा अगर आपका बच्चा तीन साल कंप्लीट नहीं किया है तो। तो इसीलिए जो भी इसकी थोड़ी बहुत स्टडी है ना वो मैं घर पे ही करवाती रहती हूँ। और हस्बैंड रख रहे थे बिस्तर वगैरह हटा के, तब तक मैं यहाँ अपनी सब्ज़ी का काम है वो निपटा लेती हूँ। तो सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया से चटक गई है एकदम, देखिए बिल्कुल सूख गई है और जो ऑयल है ना वो ज़रा ज़रा सा दिखने लगा है इसमें। तो बस अभी मैं डालूँगी इसमें पानी, और पानी इसमें ज़्यादा नहीं जाएगा, बस जैसे आप राइस अगर बना रहे हो तो आप ज़्यादा रख सकते हो, बस रोटी अगर आपको खानी है इसके साथ तो आप इसे गाढ़ा भी बना सकते हो। कुछ लोग उबाल के इसको सूखा भी बनाते हैं, लेकिन ये तरी वाली ज़्यादा अच्छी लगती है और ख़ासकर दाल डाल के तो बहुत ही बेस्ट लगती है। तो बस इसको अभी मैं धीमी आंच पे पकने दूंगी। तब तक मैं आई थी तो हस्बैंड ने पूरी बैठक को देखिए उलट पलट कर दिया है और अचानक से ही इनका ये प्लान बन गया था सफाई करने का। और ये जो सोफ़ा है, बेड है और जो मेज़ आप देख रहे हैं कंप्यूटर मेज़, ये मुझसे ज़रा भी नहीं हिलते हैं, बहुत भारी भारी हैं ये। अगर मैं इनको हटाती हूँ ना तो जो मेरे स्टिचेस हैं यानी जो टाके हैं ना मेरे, उसमें मुझे बहुत पेन होता है, कई दिन तक मुझे पेन रहता है। तो इसीलिए मैं ये सब सामान बिल्कुल नहीं हटाती हूँ। और एक दो बार मैंने किया भी था, तो हस्बैंड मुझसे मना कर देते हैं कि तुम मत हटाया करो, जब करना होगा तो मैं हटा के अपने आप से कर दूँगा। बाकी जो ऊपर ऊपर की डस्टिंग क्लीनिंग रहती है वो मैं कर देती हूँ, ज़्यादा भारी सामान मैं नहीं हटाती हूँ, क्योंकि फिर मुझे बाद में प्रॉब्लम होती है और जब मुझे प्रॉब्लम हो जाती है तो फिर इनको भी लगता है कि ये खुद ज़बरदस्ती करती है और फिर गुस्सा करते हैं, तो इसीलिए मैं करती नहीं, जो इनके करने का काम है वो फिर मैं इन्हीं पे छोड़ देती हूँ और अपनी केयर मैं सबसे पहले करती हूँ, बाकी बाकी जो काम रहते हैं वो मैं बाद में करती हूँ, क्योंकि अपना अपने आप को देखना बहुत ज़रूरी है। अभी पिछली जो लाइफ थी ना मेरी, उसमें मैंने बहुत सारी मिस्टेक्स ऐसी की हैं मेरी डिलीवरी के बाद, जो मुझे आज पछतावा होता है। और मुझे पता है कि मेरी बॉडी में क्या किस चीज़ को लेके प्रॉब्लम्स रहती हैं, मैं किसी से शेयर नहीं कर सकती। यहाँ पे सोशल मीडिया है ये, क्योंकि यहाँ लोग समझते कम हैं और मजाक ज़्यादा उड़ाते हैं, तो इसीलिए मैं बहुत कुछ सोच समझ के आप सबसे शेयर करती हूँ। ऐसा नहीं है कि आप मुझे समझते नहीं हो या मुझे सपोर्ट नहीं करते हो। मेरी जो यूट्यूब फैमिली है ना, मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है, मेरी हर छोटी से छोटी चीज़ को बहुत अच्छे से बारीकी से जानती है और मैं तब जब मैं बताती हूँ ना तो मुझे बहुत अच्छे से समझते भी हो आप लोग। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि वो सब बत, मतलब सिर्फ मजाक बनाने के लिए चैनल पर आते हैं, तो इसीलिए यहाँ सोशल मीडिया पर ना बहुत सोच समझ के मुझे बात करनी पड़ती है। तो जी यहाँ सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है, उधर हसबैंड ने क्लीन कर दिया आज बैठक को, तो मेरा बहुत बड़ा काम हो गया है वो, क्योंकि बैठक जब क्लीन रहती है ना, और हमारा सारा दिन बैठक में ही गुजरता है आजकल, क्योंकि गर्मी है, तो इसीलिए वहाँ क्लीनिंग रहनी बहुत ज़रूरी है। तो फ़िलहाल मेरी ये जो सब्ज़ी है ना वो बनके तैयार हो गई है, कमल गट्टे वाली, कमल ककड़ी वाली। और आप इसको किस नाम से जानते हो मुझे ज़रूर बताना। तो लगभग दो साल के बाद खाने को मिल रही है आज ये कमल गट्टे की सब्ज़ी, बहुत ही टेस्टी है, बहुत बढ़िया है। तो यहाँ अभी हसबैंड नहा लिए थे, तो उन्होंने की है आज बहुत सारी मेहनत। तो मैं सोच रही थी आज सिर्फ चाय नहीं दूंगी उनको, चाय और ब्रेड ही नहीं दूंगी, मतलब अच्छा सा नाश्ता दूंगी, क्योंकि उनको ज़रूरत है। और रात को ना हम लोगों ने खाना भी नहीं बनाया था, ऐसे ही थोड़ा बहुत जो दिन का रखा था ना वही खा लिया था, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा हैवी नाश्ता बनाऊंगी उनके लिए। तो मैं यहाँ बना रही हूँ पेपर ये पराठा चौरस वाला। तो देखिए कुछ अलग तरीके से बना रही हूँ। मैंने पहले इसको चौरस करके बेल लिया है, अंदर इसके फीलिंग भर दी है मसालों की, और उसके बाद मैं इसको देखिए जो लिफाफा रहता है ना उसकी तरह फोल्ड कर रही हूँ। इस तरह से आप लिफाफा पराठा भी बना सकते हो, अंदर कोई भी फीलिंग भर के। तो आज का जो नाश्ता है हस्बैंड का सुपर टेस्टी नाश्ता है, बहुत ही बढ़िया। ये पराठा इनको बहुत पसंद है। इस मसाले इस पराठे के जो मसाले में है वो मैंने डाला है कस्तूरी मेथी, अजवाइन, हींग और काला नमक, और साथ में धनिया पाउडर है और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर है। तो यही सारे मसाले हैं। और साथ में मैं ले लूँगी एक कप चाय। तो मैंने शेक ले लिया है और अब मुझे बारह बजे ही भूख लगेगी, तो बस हस्बैंड को मैं अभी करा दूँगी नाश्ता सुबह का।
और अभी टाइम हो रहा था लंच से पहले का, तो मैंने बताया था ना आप सभी को कि मैंने कुछ गेहूं धुल के डाले थे, तो बस वही गेहूं मैंने लगभग तीन से चार दिन इनको सुखा लिया है और इनको अभी आज ही मैं पिसवाने के लिए भेजूंगी। तो नया मैंने देखिए छाछ मंगाया, मेरे पास छाछ भी नहीं था तो हसबैंड ने ला के दिया है, क्योंकि आज हमारे यहाँ का बाज़ार है तो बाज़ार से मंगवा के दिया है और छाछ बिल्कुल नया ही है। तो छाछ से मैं इसको अच्छे से साफ़ करूँगी और इसे साफ़ करने में ना मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग गया था, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा जो गेहूं के दाने रहते हैं ना, उन पे जो धान रहता है, धान जैसा जो गेहूं होता है ना वैसा था, तो इसीलिए उनको अच्छे से साफ़ करने में बहुत टाइम हो गया था मुझे। और इस चक्कर में आज का जो हमारा लंच है ना वो भी बहुत लेट हुआ था, लगभग ढाई तीन बजे हम लोगों ने आज लंच किया था। और ध्रुव अगर यहाँ रहता तो मुझे बिल्कुल भी गेहूँ साफ़ नहीं करने देता, उसको हमने आ, मतलब नीचे चला गया था वो खेलने के लिए, तभी मैं साफ़ कर रही थी। लेकिन जैसे ही उसने मुझे ना गेहूँ फटकने की आवाज़ सुनी वैसे ही वो तुरंत आ गया। और देखिए ये जो वीडियो है ना इसके पापा ने बनाया है और इतना ज़्यादा फैलावा कर दिया था, ये इन गेहूँ पे शाम तक खेला था और हमारी इतनी मजाल नहीं थी कि हम ये गेहूँ उठा लेते, इतना चीख चीख के रो रहा था। तो शाम तक लगभग सात साढ़े सात बजे तक ये इस पे खेला था। उसके बाद जैसे तैसे करके इसको मनाया गया, नहलाया गया, तब जाके ये गेहूँ मैंने छुपाए थे जल्दी जल्दी भर के। और दूसरे दिन को फिर हमने गेहूँ पिसवाए थे, क्योंकि ये जो गेहूँ थे वो रह गए थे साफ़ करने से, और फिर दूसरे दिन को ना मैंने इनको साफ़ करके तब जाके गेहूँ पिसे थे। तो इसी तरह से इसने जिद कर ली थी। तो और इसके इससे छुप के अगर मैं ये काम कर लेती तब तो ठीक रहती, लेकिन इसके सामने नहीं कर पाती हूँ इस तरह के काम। हमने कर लिया था देखिए अपना लंच, और आज लंच भी बहुत लेट हो गया था। तो ये था आज का हमारा सुपर टेस्टी सा लंच। कमल ककड़ी थी और साथ में थी चटनी मोमोज़ वाली, और थे राइस, खीरे का सलाद है, मूली है और है साथ में पराठा, वही वाला दोपहर सुबह वाला पराठा, क्योंकि हस्बैंड को बहुत टेस्टी लगा था वो पराठा, तो उन्होंने फिर से मांग कर दी थी कि मुझे वही पराठा फिर से खाना है। तो देखिए इस तरह की रेसिपी जब हम बनाते हैं ना अपने घर में तो खाने वाला दोबारा मांगता है। और मेरी मोमोज़ को लेके आप सबने बहुत ज़्यादा तारीफ़ की थी कल वाले वीडियो को, सो थैंक यू. और अपने घर में किस किस ने मोमोज़ की रेसिपी ट्राई की है मुझे देखकर मुझे ज़रूर बताना। और आज का जो सुपर टेस्टी लंच है वो बनकर तैयार है और यहीं पे मैं करती हूँ इस वीडियो का एंड। मिलूंगी आप सभी से कल के एक और अच्छे से वीडियो में। आशा करती हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। मैं मिलूंगी एक और ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all and Har Har Mahadev.